हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा तीन की वर्कशीट नंबर 137 ए, जो कि 20 दिसंबर 2021 की वर्कशीट है एंड आज का विषय है बच्चों हिंदी। सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे, ठीक है बच्चों, और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे और कक्षा तीन के सामने आप अपना सेक्शन ए, बी या फिर सी लिखेंगे। तो चलिए इस वर्कशीट को हम शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, हम जानते हैं कि आप कार्यपत्रिकाओं का अभ्यास बहुत मन लगाकर करते हैं, तो आइए आगे कुछ नया सीखने से पहले हम बीते दो हफ्तों की कार्यपत्रिकाओं को एक बार दोहरा लेते हैं। तो चलिए आज हम करेंगे रिवीजन। पहला प्रश्न है, आपसी संबंधों को बनाए रखने के लिए पत्र व्यवहार एक महत्वपूर्ण साधन है। तो आइए बच्चों, अपने चाचा जी को जन्मदिन पर भेजे गए उपहार के लिए धन्यवाद देते हुए एक पत्र लिखते हैं। नीचे एक अधूरा पत्र दिया गया है जिसे आपको संकेत शब्दों की सहायता से पूरा करना है। तो बच्चों, आपको ये मानना है कि आपके जन्मदिन पर आपके चाचा जी ने आपको गिफ्ट दिया है और आप उन्हें थैंक्स बोलना चाहते हैं, धन्यवाद देना चाहते हैं। तो आपको कुछ इस तरीके से एक पत्र लिखना है। इस पत्र में कुछ ब्लैंक्स दे रखे हैं जहाँ पे ये सारे शब्द आएंगे। अब हमें चुनना ये है कि किस जगह पे कौन से ब्लैंक में कौन सा शब्द आएगा, ठीक है। अब पत्र आप कुछ इस तरीके से लिखेंगे। पहले आएगा भेजने वाले का नाम। तो भेजने वाले का नाम, आपका जो नाम है आप वो यहाँ पे लिखेंगे, लेकिन क्योंकि इस पत्र में नाम दिया हुआ है तो हम ये नाम लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। आप लिखेंगे अनमोल। उसके बाद है स्थान, यानी आप कहाँ से इस पत्र को भेज रहे हैं और किस डेट पे आप ये पत्र भेज रहे हैं। नमस्ते चाचा जी, आशा है कि आप डैश और कुशलतापूर्वक होंगे। तो बच्चों, यहाँ पे मैं नंबर डाल देती हूँ। पहले वाले ब्लैंक में आप लिखेंगे स्वस्थ, ठीक है। पहले वाले ब्लैंक में क्या आएगा? स्वस्थ और कुशलतापूर्वक होंगे। आपने मेरे डैश पर उपहार स्वरूप एक डैश भेजी, तो आपने मेरे जन्मदिन पर, तो दूसरे वाले ब्लैंक में आ जाएगा जन्मदिन पर उपहार स्वरूप क्या भेजा बच्चों? तो उन्होंने भेजी एक घड़ी, तो तीसरे ब्लैंक में आ जाएगा घड़ी।
मुझे यह उपहार बहुत अच्छा लगा क्योंकि इससे मुझे डैश के महत्व का ज्ञान हुआ। तो बच्चों, घड़ी से किसके महत्व का पता चलता है? समय के महत्व का। तो चौथे वाले ब्लैंक में आप लिखेंगे समय। और सभी कार्यों को सही समय पर करने की अच्छी डैश भी पड़ी। तो अच्छी क्या पड़ेगी बच्चों? आदत। तो पांचवें वाले ब्लैंक में आप लिखेंगे आदत। इतने डैश उपहार के लिए आपका डैश से धन्यवाद। तो बच्चों यहाँ पे आप क्या करेंगे, इतने छठे में आ जाएगा अनमोल। इतने अनमोल उपहार के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आप यहाँ पे सातवां लिख देते हैं, तो आप लिखेंगे दिल से धन्यवाद। अब बच्चों ये अनमोल किसी का नाम नहीं है, ये अनमोल उपहार के लिए इस्तेमाल हुआ है। तो यहाँ पे आप अनमोल ना लिख के आप अपना नाम लिखेंगे क्योंकि आप इस पत्र को लिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे स्थान यानी आप अपना पता लिखेंगे और डेट ऑलरेडी जिस डेट में आप लेटर लिखते हैं उस डेट को डालते हैं और बाकी जितने भी यहाँ पे ब्लैंक्स हैं वो ब्लैंक्स हमने फिल कर लिए। और इसके बाद आएगा आपका प्रिय भतीजा या भतीजी और आप अपना नाम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप एक पत्र लिखेंगे अपने चाचा जी को। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। आइए बच्चों, नीचे दिए गए अनुच्छेद मेरा प्रिय मित्र को संकेत शब्दों की सहायता से पूरा करते हैं। तो यहाँ पे कुछ संकेत शब्द दे रखे हैं और यहाँ पे एक अनुच्छेद दे रखा है और ये अनुच्छेद है मेरा प्रिय मित्र पर। तो हमें करना क्या है, फिर से यहाँ पे हमें कुछ खाली स्थान दे रखे हैं, इन खाली स्थान पर इन शब्दों को भरना है, ठीक है बच्चों। तो देखिए, मेरे या मेरी प्रिय मित्र का नाम डैश है। तो आपके प्रिय मित्र का जो भी नाम होगा आप वो यहाँ पे लिखेंगे। वह मेरी कक्षा में पढ़ता या पढ़ती है। वह बहुत मेहनती है और होनहार है। उसका प्रिय विषय डैश है। तो पहले वाले ब्लैंक में आप लिखेंगे उसका प्रिय विषय हिन्दी है, ठीक है। वह सदा कक्षा में डैश आता या आती है। तो वो हमेशा कक्षा में क्या आती है बच्चों? प्रथम आती है या आता है। वह पढ़ाई में मेरी डैश करता है या करती है। तो पढ़ाई में क्या करता है बच्चों? वो मदद करता है या करती है। हम दोनों मिलकर पकड़म पकड़ाई, बर्फ पानी और डैश का खेल खेलते हैं। तो चौथे वाले ब्लैंक में आप लिखेंगे लूडो। कौन सा खेल खेलते हैं बच्चों? लूडो का खेल खेलते हैं। सभी अध्यापक उसे बहुत डैश करते हैं। क्या करते हैं? प्यार करते हैं। मुझे ऐसा मित्र मिलने पर डैश है। तो अगर आपको ऐसा मित्र मिलेगा तो आपको क्या होगा? उस पर गर्व होगा। तो छठे वाले ब्लैंक में आ जाएगा गर्व, ठीक है बच्चों।
अब इसके बाद हम देखते हैं कि आगे आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव दिया हुआ है कि बच्चों को बताइए कि दूसरों तक अपनी बात पहुंचाने का सबसे पुराना व विश्वसनीय साधन पत्र है। तो अगर हमें अपनी बात किसी तक पहुंचानी है तो उसके लिए हम पत्र लिख सकते हैं। इसके अलावा आजकल हम फ़ोन, ईमेल, एसएमएस, व्हाट्सएप आदि के द्वारा भी अपनी बात या संदेश को आसानी से दूसरों तक पहुंचा सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी हिंदी की वर्कशीट एंड आई होप आप सभी को ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.